उदाहरण एक, सरल कीजिए। पहला, तीन की घात पाँच गुणित नौ की घात चार। हमें ज्ञात करना है तीन का घात पाँच गुणित नौ का घात चार बराबर तीन का घात पाँच गुणित नौ को हम तीन का घात दो लिख सकते हैं, क्योंकि तीन तिया नौ का घात चार बराबर तीन का घात पाँच गुणित तीन का घात, यहाँ घात जो है उनका गुणा होगा दो गुणित चार। यहाँ पे हमने घातों की घात का नियम लगाया है। चूँकि ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m गुणित n, इसे कहते हैं घातों की घात का नियम, बराबर तीन का घात पाँच गुणित तीन का घात दो चौक आठ। अब यहाँ पे घातों का आधार एक है, घातांक के आधार एक है, तो हम आधार को एक बार लिखेंगे और घात को जोड़ देंगे। इसे हम कहते हैं गुणा का नियम। चूंकि ए का घात m गुणित ए का घात n बराबर ए का घात m धन n होता है, बराबर तीन का घात पाँच धन आठ बराबर तेरह। यह उदाहरण का हल होगा। दूसरा, कोष्टक में चार गुणित तीन की घात चार गुणित कोष्टक में दो बटा चार की घात छः।
हमें ज्ञात करना है चार गुणित तीन का घात चार गुणित दो बटा चार का घात छः का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम चार गुणित तीन का घात चार को हल करेंगे। तो घात जो है कोष्टक खुलने पर चार के घात में चार लगेगा गुणित तीन के घात में चार लगेगा।
गुणित यहाँ पे घातांक में भाग का नियम लगाएँगे, जहाँ पे हम दो बटा चार का घात छः को लिखेंगे, दो का घात छः बटा चार का घात छः। यहाँ पे हमने घातांक के दो नियम का उपयोग किया है। ए बी का घात m बराबर ए का घात m गुणित बी का घात m। और दूसरा नियम जो कि हमने यहाँ लगाया है, यहाँ पे हमने लगाया है भाग का नियम, ए का बटा बी का घात m बराबर ए का घात m बटा बी का घात m होता है। बराबर हम इस चार को दो गुणित दो लिख सकते हैं, तो चार को हम लिखेंगे दो का घात दो गुणित चार गुणित तीन का घात चार गुणित दो का घात छः बटा हम इस चार को लिखेंगे दो का घात दो गुणित छः बराबर यहाँ हमने घातांक का नियम ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m गुणित n का उपयोग किया है। तो दो का घात घात जब गुणा होंगे तो दो चौक आठ गुणित तीन का घात चार गुणित दो का घात छः बटा दो का घात दो गुणित छः बराबर बारह बराबर दो का घात आठ गुणित तीन का घात चार गुणित यहाँ पे हम भाग का नियम लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे भाग में आधार एक है, तो दो का घात छः ऋण बारह। चूँकि हम जानते हैं कि ए का घात m बटा ए का घात n बराबर ए का घात m ऋण n होता है, बराबर दो का घात आठ गुणित तीन का घात चार गुणित दो का घात छः ऋण बारह बराबर ऋण छः।
आगे हम अगले पृष्ठ में देखते हैं। बराबर दो का घात आठ गुणित तीन का घात चार गुणित दो का घात ऋण छः। अब हम क्रम विनिमय नियम से दो का घात आठ गुणित दो का घात ऋण छः को हम पहले लिखेंगे, गुणित तीन का घात चार को बाद में लिख लेंगे। बराबर दो का घात आधार यहाँ पे एक है, तब हम घातों को जोड़ देंगे तो आठ धन ऋण छः गुणित तीन का घात चार। यहाँ पे हमने घात गुणा का नियम, घात में गुणा का नियम लगाया है, ए का घात m गुणित ए का घात n बराबर ए का घात m धन n बराबर दो का घात आठ धन ऋण छः बराबर दो हो जाएगा। तो यह हो गया दो का घात दो गुणित तीन का घात चार। यह उदाहरण का हल होगा। तीसरा, कोष्टक में छः की घात दो का घात चार गुणित छः का घात पाँच बटा छः का घात चार। हमें ज्ञात करना है छः का घात दो का घात चार गुणित छः का घात पाँच बटा छः का घात चार बराबर <clears throat> यहाँ पे हम छ का घात दो का घात चार यहाँ पे घातों का गुणा होगा तो ये बनेगा दो गुणित चार गुणित छः का घात पाँच बटा छः का घात चार। <clears throat> यहाँ पे हमने घातों की घात का नियम लगाया है, चूंकि ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m <clears throat> गुणित n होता है। <clears throat> बराबर छः का घात दो चौक आठ गुणित छः का घात पाँच बटा छः का घात चार।
बराबर छः का घात आधार एक होने पर घात को हम जोड़ेंगे आठ धन पाँच बटा छः का घात चार। यहाँ पे हमने घात में गुणा का नियम लगाया है, चूँकि ए का घात m गुणित ए का घात n बराबर ए का घात m धन n होता है, बराबर छः का घात आठ धन पाँच बराबर तेरह बटा छः का घात चार बराबर। अब यहाँ पे हम घातांक के भाग का नियम लगाएंगे, क्योंकि यहाँ आधार एक है और ये बटा में है, तो हम लिखेंगे छः का घात तीन ऋण चार बराबर छः का घात तेरह ऋण चार बराबर नौ। यह उदाहरण का हल होगा।